असम में सरकार ने National Register of Citizens यानी की NRC का पहला ड्राफ्ट जारी किया है इसमें 3.2 करोण लोगों में से केवल 1.9 करोण को ही भारत का वैधनागरिक बताया गया है इस ड्राफ्ट के आते ही असम में लोगों के बीच डर का माहोल है दरसल असम में अवैद रूप से रह रहे लोगों को निकालने के लिए सरकार ने National Register of Citizens अभियान चलाया है दुनिया के सबसे बड़े अभियानों में गिना जाने वाला या कारक्रम, डिटेक्ट, डिलीट और डिपोर्ट पर आधारी थे यानि कि अभैद रूप से रह रहे लोगों की पहले पहचान की जाएगी, फिर उन्हें वापस उनके देश भेज दिया जाएगा असम में घुसपैठियों को वापस भेजने के लिए यह वियान करीफ 37 सालों से चल रहा है साल 1971 में बांगलादेश के स्वततरता संघर्स के दौरान वहाँ से पलायन कर लोग भारत आए और यहीं बस गए इस कारण अस्थानिये लोगों और घुसपैठियों में कई बार हिंसक वारदा आते हुई 1980 के दसक से ही यहाँ पर घुसपैठियों को वापस भेजने के लिए आंदोलन चलाए जा रहे हैं सबसे पहले घुसपैठियों को बाहर निकालने का आंदोलन 1989 में All Assam Student Union और Assam Gणपरसद ने सुरू किया था यहां अंदोलन हिंसक हुआ और करीब 6 साल तक चला हिंसा में हजारों लोगों की मौत हो गई हिंसा को रोकने के लिए 1985 में केंदर सरकार और आंदोलन कारियों के भी समझाता हुआ उस वक्त ततकालिन प्रधानमंत्री, राजी युगांधी और स्टुडेंट यूनियन और Assam Gणपरसद के नेताओं की मुलाकात हुई थी तैह हुआ था कि 1951 से लेकर 1971 के बीच भारत आये लोगों को नागरिकता दी जाएगी और उन्हें सुकहत्तर के बाद आये लोगों को वापस भेजा जाएगा आखिरकार सरकार और आंदोलन कारियों में बात नहीं बनी और समझाता फेल हो गया बाद में Assam में सामाजी को और राजनेतिक तनाव बढ़ता चला गया 2005 में Assam और केंद सरकार में NRC लिस्ट अपडेट करने के लिए समझाता किया गया धीमिर अफ्तार की वज़े से मामला सुप्रीम कोट तक पहुचा इस मुद्धे पर कॉंग्रस जहां सुस्त दिखी वही BJP ने इस पर दाउं खेल दिया 2014 में भाजपा ने इसे चुनावी मुद्धा बनाया मोधी ने चुनावी परचार में बांगला देशियों को वापस धेजने की बाते कही इसके बाद 2015 में कोट ने NRC लिस्ट अपडेट करने के भी आदेश जारी किये 2016 में राज में भाजपा की पहली सरकार बनी और अवैद रूप से रह रहे बांगला देशियों को वापस भेजने के प्रक्रिया एक बार फिर से तेज हो गई नागरिक्ता साबित करने के लिए लोगों से 14 तरह के प्रमाडपत्र यहां साबित करने के लिए लगवाए गए कि उनका परिवार 1971 से पहले राज का मूल निवासी था इसके बाद हजारों राज सरकार के करमचारियों और अधिकारियों ने घर घर जाकर रेकॉर्ड्स को वेरिफाई किये और वनसावली को आधार बना कर जाच की गई आखिरकार साल 2017 में सुप्रीम कोट की डेडलाइन खत्म होने से पहले ही आधी राध को राज सरकार में नर्सी की पहले लिस्ट जारी कर दी लिस्ट जारी होते ही नर्सी सेंटर पर लोगों की भीडुमड पड़ी अधिकतर लोग निरास दिखे आने वाले कुछ दिनों में नर्सी की दूसरी लिस्ट जारी होने वाली है अगर राजनीतिक नजरी से देखा जाये तो भार्टी जंता पार्टी के लिए अवैद बांगलादीसियों का मुद्दा सबसे बड़ा रहा मोदी ने चुनाव में हिंदू सरणार्थियों को नागरिकता देने की बात कही थी इसलिए सरकार नागरिकता संसोधन विल पास कराना चाहती है यदि सरकार मुस्लिम घुसपैठियों पर सक्त हुई तो सामाजिक खाई बढ़ने के भी आसार है बताया जाता है कि घुसपैठियों में मुस्लिमों के अलमा बड़ी तादाद में बांगला हिंदू भी सामिल है